हेलो, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my channel Preeti Diaries में मैं प्रीति झा आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अभी रात के दस बज रहे हैं, मेरे घर में सब सो गए। मैं यहाँ बना रही हूँ अपने लिए Hair mask. रात भर इसे भिगो कर रख दूँगी। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ मेथी और दही, दोनों को हम मिक्स कर देंगे। मेथी दही हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। मेथी से हमारे बाल स्ट्रोंग होते हैं, उनका ग्रोथ वो होता है और झड़ना भी बंद कर देते हैं। इसमें मैं डाल रही हूँ निशा का heena pack. फिर इसको अच्छे से हम ऐड कर लेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे कि इसमें गुठली ना बने। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट मॉर्निंग। मॉर्निंग के सिक्स थर्टी हो रहे हैं और देखिए कितना ज़्यादा बारिश हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा। मौसम बहुत ही अच्छा है आज। तो फिर चलिए चलते हैं। रात मैंने जो Hair mask बनाया था मैं वो लगाऊंगी, वो मेरा रात भर में रेडी हो गया है। अब इसे हम मिक्सी में पीसेंगे अच्छे से, क्योंकि इसमें मेथी दाना है जो कि सिर्फ मैंने साबुत ही डाले थे, तो इसके लिए हमें पीसना पड़ेगा। तो पीस कर हम इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो इसमें थोड़ा सा नारियल तेल हम मिला लेंगे। अब ये अप्लाई करने के लिए रेडी हो चुका है। तो पहले मैं यहाँ भिंडी काट लूँगी, क्योंकि मुझे भिंडी की सब्ज़ी बनानी है और खाना मैंने चढ़ा दिया है। आलू बैंगन की सब्ज़ी मेरी बन चुकी है और भिंडी काटने के बाद मैं Hair mask अपने बालों पर अप्लाई कर लूँगी। उसके बाद मैं बाकी का खाना बना लूँगी, ताकि जब तक खाना मैं बनाऊँ एक से दो घंटे तक मैं उसे बालों में लगा रहने दूँगी। फिर उसे अच्छे से पानी से वॉश कर लूँगी। तो भिंडी को मैं कुछ इस तरह से काट रही हूँ, बहुत ही अच्छा बनता है। इसे हम ना सब्जी कह सकते हैं ना भुजिया, लेकिन बहुत ही टेस्टी बनता है। सिर्फ इसमें थोड़े से मसाले डालकर अच्छे से हम बना लेंगे। मेरा बाल इधर से बहुत ज़्यादा ड्राई हो गया था, डैमेज हो गया था और पूरा अच्छा नहीं लग रहा था। तो मुझे लगा कि मैंने बहुत दिनों से कोई Hair mask अप्लाई नहीं किया है, तो मैं इसीलिए आज सोची क्यों ना मैं अप्लाई करूं, तो आप लोग को भी दिखाऊं। तो यहाँ मैंने अपने बालों को सेक्शन में कर लिया है। अब इसे अच्छे से अपने बालों पर मैं अप्लाई कर लूँगी। बालों को अच्छे से सेक्शन में करके ही लगाना है, ताकि ये अंदर से बाहर से हर जगह से ये अच्छे से लग जाए। आप हाथ में ग्लव्स भी पहन सकते हैं, लेकिन मैं नहीं पहन रही हूँ, आप लोग पहन, क्योंकि इससे थोड़ा सा कलर हाथ में आ जाता है। तो मैं अच्छे से ऊपर के बालों में लगा लिया है मैंने। अब मैं नीचे के बालों में लगाऊंगी। देख रहे हैं ना कितना ड्राई लग रहा है बाल। तो इसे नीचे भी जो भी बाल हैं तो उसे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी उसमें। इस तरह से सेक्शन में करके ऊपर फिर जूड़ा बनाकर मैं अपना सारा काम कर लूँगी। काम करते करते ये सूखते रहेंगे, मेरे बालों में लगा रहेगा। हाँ, मैं इसमें प्लास्टिक का कवर डाल दूँगी अपने बाल में, क्योंकि मेहंदी और Hair mask जब तक गीला रहता है तब तक वो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो सूखने के बाद कोई भी बेनिफिट नहीं होता है, तो मैं इसीलिए प्लास्टिक से कवर कर लूँगी अपने बाल को। अब मैं बनाऊँगी भिंडी की सब्ज़ी, Kurkuri bhindi. हम इसे Kurkuri bhindi भी बोल सकते हैं। तो मेरा पूरा बाल में लग गया है, आप देख सकते हैं नीचे के बालों में कुछ इस तरह से मैंने लगाया है। है मेरे पूरे बाल में लगने के बाद देखिए कुछ इस तरह से है। सरसों तेल में मैंने जीरा डालकर भिंडी डाल दी है। सूखी लाल मिर्च भी मैंने दो डाला था। अब मैं इसे चला लूँगी दो से तीन मिनट के लिए धीमी आंच पर करके चला लेंगे। फिर मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी, मिर्च पाउडर, बस धनिया नहीं डालना है, बस वही डालकर उसे ढककर पका लूँगी। यहाँ मैं चटनी पीसने के लिए तैयारी कर रही हूँ, तो इसके लिए लहसुन, मिर्च, टमाटर और धनिया पत्ता को मैंने पीस लिया है। इसमें मैं नमक और सरसों तेल डालकर मिला लूँगी। चटनी रेडी हो चुकी है। तो आज के ब्रेकफास्ट में है Kurkuri bhindi, टमाटर, धनिया पत्ते की चटनी और आलू बैंगन की सब्जी, रोटी। तो नमक मैं भिंडी की सब्जी में बाद में डालती हूँ, मैं पहले नहीं डालती हूँ। डालने के बाद एक से डेढ़ मिनट के बाद मैं इसे गैस से नीचे उतार लेती हूँ। तो देखिए मेरे बाल सूख चुके हैं, सूखने के बाद कुछ इस तरह से हो गए। तो मैं अब धो लूँगी इसे। तो धोकर मैं आ चुकी हूँ। तो देखिए ये रहा मेरा बाल, मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है बाल। तो सिर्फ पानी से धोया है क्योंकि एक दिन पहले मैंने शैम्पू कर लिया था। तो मैं सिर्फ, मेरे बाल हमेशा से ही लंबे हैं, इधर से बहुत ज़्यादा झड़ने लगे हैं, लेकिन बाल मेरे छो जब मैं छोटी थी तभी से लंबे हैं क्योंकि मेरी मम्मी बहुत केयर करती थी। तो यहाँ मेरा ब्रेकफास्ट रेडी है, आइए आप लोग भी खाइए, मुझे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब।